हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, प्लांट्स को इंसेक्ट फ्री रखने के लिए मैं बहुत आपको होममेड पेस्टिसाइड बता रही हूँ इन दिनों, और मेरे प्लांट इन्हीं की वजह से आज हेल्दी हैं। और देखिए, दिसंबर के महीने में मोस्टली लोगों के प्लांट ख़राब होने शुरू हो जाते हैं, और मेरे बट भगवान की दया से टचवुड मेरे प्लांट अच्छे चल रहे हैं। और उसमें से एक हाथ है बायो एंजाइम का, जो मैंने आपको बनाना बताया था पीछे की वीडियो में, आप देख सकते हैं मेरे चैनल में जाके। और ये है वो बायो एंजाइम का असर, जिससे मेरे प्लांट इतने हेल्दी हैं। इसको प्लांट में स्प्रे भी कर सकते हैं और जड़ों में भी इसको डाल सकते हो। और इसका बन, पूरा प्रोसीजर मैंने आपको बताया था। ये है देखिए, आज 12 अगस्त को मैंने इसको बनाया था, आज ये हो गया है तुम्हारा तीन चार महीने हो गए हैं। और ये इसका कैसे पता चले कि बायोजन बन गया, कंप्लीट हो चुका है, तो जितना गेंदा का मैंने ऊपर पेडल्स डाले थे वो सब ऊपर थे, धीरे धीरे डिकम्पोज होके बायो एंजाइम बनते बनते नीचे बैठ जाते हैं। नीचे बैठ गया तो इसका मतलब ये बायो एंजाइम रेडी है आपके लिए यूज़ करने के लिए। और ये सारा लिक्विड मेरा बन चुका है बायो एंजाइम के लिए। मैं इसको पोंछा भी अपने पोंछे के पानी में भी डालती हूँ, एक बोतल भर के मैं नीचे भी ले जाती हूँ अपने। और ये देखिए, ये दो लीटर की बोतल है और उसमें कितना इसको डालना है ये मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने निकाला और इस ये थोड़ा सा इसमें कुछ कचरा सा आया है, गेंदे की डंडियाँ वगैरह, ये मैं इसको छान लेती हूँ। स्प्रे बोतल ख़राब होने का डर रहता है नहीं तो। ये मैं अभी डालती हूँ, देखिए ये एक ढक्कन ये अपनी स्प्रे बोतल में मैं डाल रही हूँ, ये दूसरा ढक्कन, ये देखिए मैंने बस दो लीटर की बोतल में दो ढक्कन, इससे ज़्यादा नहीं। और ये पंद्रह दिन में एक बार इसका स्प्रे करिए, जल्दी जल्दी भी स्प्रे करना नहीं करना इसका। ये इतना असरकारक है कि आपके पंद्रह दिन तक प्लांट बहुत अच्छे से चलेंगे। फिर पंद्रह दिन बाद दूसरे बार इस वाले एरिया में मैं कल डाल चुकी थी, आज मैंने ये वाला एरिया कवर करना है स्प्रे से। कल मैंने डाला तो मेरे को, मैंने सोचा कि आपको भी दिखाऊं कि बायो एंजाइम कैसे यूज़ किया जाता है। और इसके बहुत ही बेनिफिट होते हैं। आप इसके प्लांट की मिट्टी में डालोगे, मिट्टी आपकी हेल्दी हो जाएगी, हार्मफुल जितने बैक्टीरिया फंगस हैं सब ख़त्म हो जाएंगे। हम हम लोग पहुँचे पोंछा भी इसीलिए फिनाइल डाल के लगाते हैं ना कि फर्श में जितने फंगस है, बैक्टीरिया हार्मफुल, वो सब ख़त्म हो जाएं। सेम वही काम ये भी करता है पौधों के लिए। तो सबसे बेस्ट है वो केमिकल ना ख़रीद के। अब तो मैं इसी को बायो एंजाइम को ही अपने पोंछे के लिए भी यूज़ करती हूँ, घर में क्लीनिंग के लिए। और इस तरह से सारे प्लांट में इसका स्प्रे कर दीजिए, पूरे पत्तों में, उसकी स्टेम में। ये देखिए, ये वाला, ये सारे मैंने गुड़हल के पौधों में, करी पत्ता में, सब में मैंने स्प्रे कर दिया है। और इसकी वजह से ही आज ये है कि मेरे फूल अभी भी इस गुड़हल में आ रहे हैं। ये देखिए कितना बिग फ्लावर मेरे गार्डन में खिला गुड़हल का, हिबिस्कस का। और इस तरह से ये देखिए मेरे कलांचू में भी फंगस आ गया था, तब से मैं इसमें तरह तरह का कभी हल्दी का पानी, कभी लौंग का और कभी इस तरह का ये बायो एंजाइम का मैं स्प्रे कर रही हूँ। और अब बहुत हेल्दी हो चुके हैं मेरे ये कलांचू के प्लांट। थोड़ा तो केयर करनी पड़ती है, जो खासकर सीजनल फ्लावर प्लांट होते हैं, वो एक ही सीज़न में उनको सब कुछ करना होता है, तो वो फटाफट तो उनमें फंगस भी जल्दी लगता है। ये देखिए टमाटर के प्लांट में मैं स्प्रे कर रही हूँ, टाइनी से ये टमाटर कितने प्यारे लग रहे हैं। इस तरह से सारी सब्जियों में भी मैं स्प्रे कर दूँगी, जो अगर कोई भी कीड़ा मकोड़ा इसमें बैठा है तो वो दूर चला जाएगा। और इस तरह से मैंने सारे प्लांट में स्प्रे कर दिया है। और आप लोग भी इसी तरह से बायोजाम बनाइए। मेरे पीछे की वीडियो में देखो, देख सकते हो किस तरह से मैंने इसको बनाया है। मेरी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब माय चैनल.